नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही काम की है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इधर उधर से कलेक्ट करके तब ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। और ख़ासकर उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिन लोगों को अनस्टेबल नेटवर्क या फिर लॉग आउट हो गई है, लॉगिन नहीं हो रही है सतोशी की एप्लीकेशन, ऐसा कोई इशू आ रहा है तो उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही काम की है। तो दोस्तों सबसे पहले चलते हैं जो हमारा अनाउंसमेंट का सेक्शन है, यहाँ पे यहाँ पे कुछ चेंज अपडेट हुई है, कुछ अपडेट आई है सतोशी की तरफ से। ये देखने के बाद मैं आप लोगों को एक स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा, आप लोग भी चेक कर सकते हैं, तो उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पे आप लोग देखिए, अभी जो सतोशी की तरफ से नई अनाउंसमेंट हुई है, तो Satoshi app is providing better service to our global users and therefore we have updated our global CDN acceleration service at 24 अक्टूबर और यूटीसी टाइम के हिसाब से बात करें तो 2 बजे। तो ये यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि भाई इन्होंने 24 अक्टूबर को जो सर्वर है उसको अपग्रेड किया है। After the upgrade our global server deployment will be able to cover more countries and district. मतलब यहाँ पे क्या है कि जो इन्होंने सर्वर को जो अपग्रेड किया है, अब अपग्रेड क्या हुआ है, कब हुआ है, वो भी मैं आपको प्रूफ यहाँ पे दिखाऊंगा, अभी आप लोग भी चेक कर सकते हैं। तो after the upgrade our global server deployment will be able to cover more countries and district. तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि भी जो हम नई अपग्रेडेशन, जो नई अपग्रेड हमने की है, तो उससे क्या होगा कि भाई जो नई कंट्री हैं, कुछ और भी कंट्री हैं जहाँ तक हम नहीं पहुँच पाए थे सर्वर की प्रॉब्लम की वजह से, क्योंकि आप सब लोग भी जानते हैं कोई एप्लीकेशन कुछ भी है तो सबसे ज़्यादा हमारे को अगर किसी चीज़ में इन्वेस्ट करना पड़ता है या उसकी रीच अगर वर्ल्ड वाइड करना है तो वो सर्वर ही है, तो वो सर्वर बाय करना होता है। एंड डिस्ट्रिक्ट, तो दूसरे देश और जो कुछ ऐसी सिटी थी और ज़िले थे तो वहाँ पे पहुँचने के लिए हमने इसको जो है अपग्रेड कर लिया है और उसके बाद हम लोग हमारी पहुँच और ज़्यादा हो गई है। Making everyone having a faster and smoother experience when using the app. तो ये इससे क्या हुआ कि भाई जो हम लोग एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हैं तो वो स्मूथली रन होगी और वो और ज़्यादा तेज़ी से रन होगी। As the server deployment is different than before, यानी कि पहले से कुछ डिफरेंट है जो अभी सर्वर की डिप्लॉयमेंट है। This may cause particular region users, मतलब कुछ देश के जो कुछ कंट्रीज़ के जो यूजर्स हैं उनको कुछ प्रॉब्लम यहाँ पे हो सकती है, जैसे कि इंटरनेट एक्सेस बिकम स्लोअर, थोड़ा सा इंटरनेट जो है वो स्लो हो सकता है जब आप सतोशी की एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं। और देयर इज़ नो एक्सेस, या फिर कोई भी एक्सेस नहीं, जैसे बहुत सारे लोगों को आ रहा है वो लॉगिन भी नहीं कर पा रहे हैं, जैसे ही वो ओपन करते हैं तो लॉगिन मांग रहा है लेकिन लॉगिन भी नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि कोई एक्सेस नहीं है। If you encounter such problem please upgrade to the latest version of the app. चलिए एक बार इसका मैं निष्कर्ष आप लोगों को मेन मेन पॉइंट बता देता हूँ। तो इन्होंने क्या है ना, 24 अक्टूबर को जो है नया सर्वर अपग्रेड किया है, जो W W dot B T C S dot global की जो वेबसाइट है उस पर ये जो हमारी एप्लीकेशन है, जो वो सर्वर है उसका, तो उन्होंने क्या किया है उस सर्वर को अपग्रेड किया है। और ये सक्सेसफुली कब हो चुका है तो 24 अक्टूबर को हो चुका है, अभी से 3-4 दिन पहले।
तो उसके बाद क्या हुआ है कि बहुत सारे लोगों को जो एप्लीकेशन खोल रहे हैं, अभी एप्लीकेशन को जैसे यहाँ पे अनस्टेबल नेटवर्क दिखा देता है, रिसीव कोर नहीं कर पा रहे हैं, यहाँ पे अनस्टेबल नेटवर्क लिखा जाता है, लॉग आउट हो जाता है लेकिन लॉग इन हो नहीं रहा है फिर, तो ये बहुत सारी समस्या लोगों को आ रही है। तो अभी क्या हुआ है, तो मैं आप लोगों को बता दूं, इसका जो है जो सॉल्यूशन है इसका वो क्या है कि अगर अभी तक आपने अपडेट नहीं किया है सतोशी की माइनिंग एप्लीकेशन को तो अपडेट कर लीजिए, सारी प्रॉब्लम आपकी जो है वो सूट आउट हो जाएंगी। अभी मैं एक स्क्रीनशॉट के माध्यम से और समझाऊंगा आपको कि कहाँ पे ये अपडेट हुई है और कैसे आपको पता चलेगा। तो आप सबसे पहले क्या करिए, अभी देखिए दस बारह दिन पहले एक अपडेट आई थी, आप लोगों ने अपडेट कर ली और ये डिस्कॉर्ड वगैरह वहाँ पे आ गया था, ये जो था इसके ऊपर मैंने वीडियो बना दी थी। लेकिन उसके बाद बहुत सारे लोगों को नहीं पता, एक और अपडेट आई थी अभी दो तीन दिन पहले, मैंने तुरंत अपडेट कर लिया था। तो वो अपडेट क्या थी, इसमें तो कुछ चेंज नहीं हुआ, जो यहाँ पे था डिस्कॉर्ड वगैरह वो सब कुछ वैसा ही था जो पिछली अपडेट में हुआ था, लेकिन चेंज ये हुआ था कि जो सर्वर है वो नया सर्वर बाय किया था। अब ये साइड में जो आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं यहाँ पे देखिए, तो सर्वर जो है इनका अभी अपग्रेड हुआ है बीस तारीख को, यानी कि इसी महीने की बीस तारीख को इन्होंने अपना सर्वर जो है वो अपग्रेड किया है, यानी कि और नया सर्वर बाय किया है। अब मैं जैसा मैंने पहले शॉर्ट में बताया, वीडियोज़ में शॉर्ट में ही बताना होता है क्योंकि स्पेशल वीडियो सर्वर के ऊपर तो है नहीं। तो हम किसी एप्लीकेशन को बना देते हैं, आप भी बना देंगे, मैं भी बना दूंगा, चालीस पचास हज़ार रुपये में बिल्कुल बना देंगे आसानी से। लेकिन लोग जब उसको यूज़ करेंगे, वो डेटा यूज होगा, जितना भी डेटा जाएगा, जो भी वो करेंगे, तो उसके लिए सर्वर बाय करना होगा। तो वो एक तरह का डिजिटल स्टोरेज है। तो वो जब ज़्यादा बाय करेंगे तब भी वो वर्ल्ड वाइड या फिर अपने देश में ही सब हिस्सों में वो अच्छे से रन कर पाएगा। तो इन्होंने ये अभी अपडेट किया है। तो ये क्या अपडेट कर दिया है पूरी तरह से, मतलब कौन सा सर्वर बाय कर लिया है, अब वर्ल्ड वाइड ग्लोबली बहुत बड़ा सर्वर बाय कर लिया है। खुद का तो सर्वर है नहीं, और एक आधी कंपनी है जिनके पास, जैसे फेसबुक है, अमेजोन है, अलीबाबा है, इनके पास खुद का सर्वर है, गूगल है, बाकी सभी इनका ही सर्वर यूज़ करते हैं। ऐसे ही ये क्लाउडफ्लेयर का सर्वर हम भी यूज़ कर रहे हैं, सतोशी माइनिंग एप्लीकेशन यूज़ कर रही है। तो अभी ये टेस्टनेट का सर्वर ऑलरेडी हमारे पास आ चुका है। अभी सर्वर की तरफ से कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो टेस्टनेट वाला सर्वर था ये हमारे पास अभी आ चुका है। ये जो आप स्क्रीनशॉट में देख रहे हैं, एक बार फिर आप यहाँ पे देखिए कि ये 20 तारीख को इसी महीने की, अक्टूबर की 20 तारीख को 2022 में ये अपडेट हुआ है। दोस्तों मैं आप लोगों को थोड़ा सा बता दूं, ये हाइपस्टैट डॉट कॉम जो है, यहाँ पे जाकर कोई भी आपको कुछ झूठ बोल रहा है, कोई बात बोल रहा है, हमारा सर्वर है या कुछ ऐसी बात है, तो आप यहाँ पे चेक कर लेंगे, वो रियल डेटा आपको प्रोवाइड कराता है। वहाँ पे कोई भी छेड़छाड़ नहीं हो सकती है, ना कोई किसी का ओनर या कोई भी कुछ नहीं कर सकता है, वो रियल डेटा यहाँ पे मिलता है। तो ये बीस तारीख को भी अपडेट हुआ है। ये किस लिए हुआ है, जो मेन नेट वाला सर्वर है वो लोड हो चुका है, बस सिर्फ अभी हो सकता है किसी भी टाइम हमारी अनाउंसमेंट हो जाए। अभी मैं आप लोगों को एक और बता दूं, यहाँ पे जो ये प्राइस अभी देखिए थोड़ा सा ऊपर गया है, क्योंकि आप लोग जानते हैं अभी जो यूके है वहाँ का जो पीएम बना है वो भारतीय मूल का ऋषि सुनक बने हैं, ऋषि सुनक जी बने हैं। तो वो क्या है ना, जो क्रिप्टो करेंसी है उसके हमेशा वो फेवर में रहते हैं कि क्रिप्टो करेंसी दुनिया में चलनी चाहिए और इसको जो है बढ़ावा मिलना चाहिए। तो इसलिए ये थोड़ा सा प्राइस जो है ऊपर गया है, थोड़ी सी पंपिंग हुई है, बाकी ये स्थायी नहीं है, अस्थायी है, ये फिर डाउन आएगा, ये चलता रहेगा। लेकिन यहाँ पे मेन इशू एक और है, जो ये सतोशी माइनिंग एप्लीकेशन जो है और core की हम लोग माइनिंग कर रहे हैं और ये पूरी जो मैनेजमेंट है ये दुनिया की सबसे बड़ी क्रिप्टो वेल्स है, वही इसको रन कर रहे हैं। और अब अगर अभी अब मान लीजिए वो मेन नेट को लॉन्च कर देते हैं तो अभी मार्केट डाउन है, जो उन्होंने जो उनके पास एसेट है, मान लीजिए बीटीसी है, इथेरियम है, सबसे ज़्यादा उनके पास बीटीसी और इथेरियम ही है, सेल करेंगे तो बहुत कम प्राइस में जाएगा, लेकिन कुछ दिन वेट करेंगे तो ये मार्केट और ऊपर चली जाएगी। उसके बाद वो उनको सेल करेंगे और फिर हम लोगों को जितनी हम लोग सेलिंग करेंगे, हमारे को भाई पैसे भी तो देने हैं, तो वो पैसे एक्सचेंज थोड़े ना देती है, वो कहाँ से आते हैं वो पैसे, तो वहीं से आते हैं जिसका प्रोजेक्ट है। तो इसलिए ये थोड़ा सा डिले हो रहा है, बाकी सब कुछ काम तैयार हो चुका है, सर्वर वगैरह अभी मेन नेट का भी सर्वर जो है वो अपडेट हो चुका है। तो दोस्तों ये कई सारी अपडेट थी इस वीडियो में और कई सारी इन्फॉर्मेशन थी। पिछली वीडियो पे भी जो मैंने वीडियो में बताया था कि भाई अनस्टेबल नेटवर्क ये इशू आ रहा है, तो प्लीज़ आप जाके अपनी जो सतोशी माइनिंग एप्लीकेशन है उसको अपडेट करिए, या तो मी पे जाके आप यहाँ पे जैसे जाएंगे, एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, डाउनलोड में जाएंगे W W dot B T C S dot global. अभी जहाँ पे मैं हूँ वहाँ पे नेटवर्क का इशू है, मैं आपको बता दूँ थोड़ा सा। तो यहाँ पे W W dot B T C S dot global पे जाएंगे तो वहाँ से या तो प्ले स्टोर से अपडेट कर लीजिए या फिर नई ए पी के फाइल आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, बस आपका हो जाएगा, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको 99.99% मैं आप लोगों को श्योरिटी के साथ बोल रहा हूँ, जैसे ही आप लोग अपडेट करेंगे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आनी है, आपका लॉगिन भी हो जाएगा, अनस्टेबल नेटवर्क कुछ नहीं दिखाएगा, रिसीव core आपके हो जाएंगे। बाकी जिन लोगों के नहीं हुए हैं, कुछ लोगों को ऐसा हो गया है भाई माइनिंग जो है वो सस्पेंड हुई है कुछ टाइम के लिए और 150 से ज़्यादा ब्लॉक, 150 ब्लॉक माइन हो गए, टाइम पे रिसीव नहीं कर पाए because of this server problem, तो कोई इशू नहीं है, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आपने अपडेट कर लिया है और स्मूथली रन कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी मेन नेट के लिए जो है सर्वर हमारा अपग्रेड हो चुका है। तो दोस्तों ये थी इस वीडियो में कुछ ओवरऑल इन्फॉर्मेशन। अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.